नमस्कार स्वागत है अब सबीका डेली डाइडी नियूज में अलका यागनिक के जन दिन के मौके पे डेली डाइडी की तरफ से अलका यागनिक को हार्दिक बधाईया अपनी दिलकश अवाज से लोगों को दिवाना बनाने वाली अलका यागनिक आज अपना 91 बर्डिम मना रही है अलका यागनिक ने बॉलिवुड को 30 सालों तक अपनी अवाज से सजाए रखा उन्हें भारत की सर्शेश प्लेबेक सिंगर के तौर पर कई नैशनल अवाड मिल चुके हैं अलका का जन कॉलकटा के एक मिडल क्लास फैमली में हुआ था उन्होंने अपनी मा शुभा यागनिक से शास्त्रे संगीत सीखा घर में संगीत का महौल होने के कारण उनकी भी संगीत में रोची भटी रही मेहट 6 साल की उम्र में उन्होंने काम करना शुरू कर दिया था अलका कॉलकटा अकाशवानी में गाने लगी थी साथ ही वो भजन भी गया करती थी दस साल की उम्र में वो अपनी मा के साथ मुंबई आ गई और फिम मेकर राजकपूर से मिली राजकपूर को अलका की अवाज बहुत पसंद आ गई उन्हें लक्ष्मी कांथ प्यारे लाल से मिलवाया अलका ने प्लेबेक सिंगर के रूप में अपने कर्वार की शुरुआत 1973 में आई फिम पायल की छंकार से की फिम लवारिस का गाना मेरे अंगने में गाया तो हो जबदस हिट हुआ इसके बावजूद अलका को बॉलिवुड में पैल जमाने के लिए करीब 8 साल तक स्ट्रगल करना पड़ा 1988 में आई फिम तेजाब के गाने एक दो तीन के बाद अलका को प्लेबेक सिंगर के रूप में पहचान मिल गई अलका अब तक 700 फिल्मों में 20,000 से ज्यादा गाने गा चुकी है याक में कुछ हमें से गाना नहीं गा रही है इसकी वज़ा आज के संगीत में बदलाव को मानती है अलका का मानना है कि बॉलिवुड में गानों की मधुरता खो गई है साथ बार फिल्म फिल्म और दो नेशनल अवार्ड से नवाजी गई अलका की आवाज आज कल कम ही फिल्मों में सुनाई पड़ती है साल 2016 में उन्हाने ऐसी तीन फिल्मों के लिए गाने गाय जो बॉक्स आफिस पर नहीं सफल रहे इसी वज़े से उनकी अवाज भी दब कई है अब उनकी कुछ पूछरो पारकर नहीं रही है